जोनपुर में उस समय हड़कम मच गया जब एक बंद पड़े मकान में चोरों ने चोरी कर लिया और इस बंद पड़े मकान में से लाखों रुपे नगत साहिट लाखों का आगूसर चोरों ने पार कर लिया बताया जाता है कि घर के बाहर लगे CCTV कैमरे को भी चोरों ने छतिगरस्त कर दिया है वही इस मकान में उस वक्त कोई नहीं था चोरी की घटना की जानकारी जैसे ही पुलिस को मिली तो पुलिस अपनी टीम के साथ वहाँ पहुच कर मामले की जाजपरताल में जुड़ गई है आपको बता दे कि जोनपूर में बंद पड़े मकान में चोरों ने किया है चोरी पांच लाख नगदी सहित लाखों का आपू सर्ट चोरों ने पार कर लिया है घर के मुख्यत्वार का ताला तोड़ कर चोरों ने घटना को अंजाम दिया है घर के बाहर लगे सिसी टीवी कैमरे को चोरों ने छतिगरस्ट करते हुए डीवी आर भी लेकर फरार हो गए मकान मालिक का पूरा परिवार घर बंद करके राजस्तान मेंदीपूर बाला जी दर्सन करने के लिए गया था घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुच कर मामले की जाज़ परताल में जुड़ गई है पूरा मामला सागंज खोतवाली छेतर का बताया जा रहा है आप भी देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट नारद रिटन न्यूज पर लेकिन लमसम पांच-छेलाग रुपय करिव कैस था और जो भी गाना था उनका उनके मैडम का बच्चों का सारा चीज लेके गया है कोई शी बचा नहीं है पुलिस क्या कर ये पुलिस तो अपना देखी ये सारा चानविन की है डाग स्कौर्ड वाले भी आए थे वो भी अपना देखके गए है अब जो कुछ हो ये संदीव कुमार साहू सोनू जी काते है उनको उनके पिता जी का नाम है रविंदर प्रसाद साहू किराना वाले परिवार क्या जैसे कि जो रविंदर प्रसाहू चाचा जी है वो बगल में राते हैं और यहां पर वो राते हैं उनकी वीवी राती हैं दो बच्चे हैं तेलों रते हैं हमार नाम संदीव बर्नवाल तजबीरों में आप देख सकते हैं किस तरह चोरों ने इस बंद पढ़े हुए मकान में चोरी की है वहीं मकान का सारा सामान उथल फुतल मच गया है और इस चोरी की घटना से चोरी होने के बाद वहां छेतर में हरकम मच गया है वहां के लोग काफी दरसत में हैं तो वहीं इस घटना की जैसे ही सूचना पुलिस को मिली, सूचना मिलते ही पुलिस वहापत पहुची है और वही इस मकान में पुलिस पहुच कर जाच परताल सुरू कर दी है, तजबिरों में देख सकते हैं आप पुलिस मामले की जाच परताल कर रही है, पुलिस अपनी टीम के साथ उ वाली छेतर का बताया जा रहा है आप भी देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट नारद रिटन न्यूज पर